नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 26 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये चार्टर अकाउंटेंट है, जॉब भी कर रही हैं और अपना प्रैक्टिस शुरू करने की इच्छा भी है और आगे के ज़िंदगी के विषय में जानना चाहती है, बेसिकली वैवाहिक ज़िंदगी के विषय में जानना चाहती हैं और इंडिया से बाहर रहने की इनकी इच्छा और तमन्ना है। तो उस, उसकी पूर्ति होने के क्या चांसेस हैं, इंडिया से बाहर जाने के क्या हिसाब किताब बन रहे हैं, उस विषय पर भी इनको जानना है। हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था है, क्या पॉजिटिव है, क्या नेगेटिव है, किस बातों का विशेषकर ध्यान रखना है, उन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहरता गहराई के साथ, बड़ी स्पष्टता के साथ समझाने का भी प्रयास करेंगे। आपके बिल्कुल भी डाउट्स नहीं रहेंगे और आपके डाउट्स को क्लियर करने का पूरा पूरा प्रयास भी करेंगे। तो वीडियो बहुत एक्सपेक्ट से महत्वपूर्ण है, क्योंकि बहुत प्रकार की ऐसी जानकारी जो आपको वीडियो के माध्यम से मिलेगी जो आपको शायद आपने आज तक नहीं जानी होगी, और किस बात का केयर करना है, किस बात का दिमाग में रखना है, उस बात को भी बताने का मैं प्रयास करूंगा। तो सबसे पहले आपकी पॉजिटिव चीज़ को देखेंगे, फिर आपके नेगेटिव चीज़ को देखेंगे, तीसरे आपके क्वेश्चंस पर चलेंगे, चौथे आपके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो चार तरीके से आपके हथेली को देखा जाएगा। अगर हम पॉजिटिव चीज़ की बात कर लें तो एक अद्भुत सी भाग्य रेखा हाथ पर मौजूद है, चमत्कारी भाग्य रेखा हाथ पर मौजूद है। मैं तो आपको 25 वर्ष की आयु में ही ये बात बता देता हूँ कि आप बहुत पैसा कमाने वाली हैं, ज़िंदगी पर बहुत तरक्की करने वाली है, क्योंकि भाग्य रेखा आपकी सामान्य नहीं है। बहुत बड़े बड़े सीए भी हमारे क्लाइंट हैं और बहुत आगे बढ़ रहे हैं ईश्वर की कृपा से। तो अभी तो आपने शुरुआत किया है अपने ज़िंदगी पर, और देखना आप कितना पैसा कमाती हो, इस बात को ध्यान रखना, दिमाग में रखना, बहुत पैसा कमाने वाली हो आप। तो वैसी क्या अवस्था थी उस चीज़ को हम बताने का, समझाने का प्रयास करते हैं। तो एक बहुत ज़बरदस्त दिखने वाली भाग्य रेखा मैं दिखाता हूँ, समझना। एक बहुत ज़बरदस्त दिखने वाली भाग्य रेखा, एकदम सुई की तरह पतली और एकदम शुरुआती दौर से अच्छे परिवार से ताल्लुकात भी रखती हैं, और क्या गजब की आगे बढ़ रही है, मतलब क्या ज़बरदस्त है, मतलब एकदम शानदार है, एकदम शानदार है। अब इससे बढ़िया भाग्य रेखा क्या हो सकती है, एकदम चंद्र पर्वत से गई है और सीधा शनि पर्वत पर है, और जीवन के लास्ट में तो दो तीन ब्रांचेस के साथ अब क्या ही चाहिए आपको। ईश्वर ने तो आप पर कृपा किया है, रोज सुबह उठ के ईश्वर को धन्यवाद करो, रोज रात में सोते समय ईश्वर को धन्यवाद करो, वो कम ही है। इतनी सुंदर भाग्य रेखा आपके हाथ पर है, इतनी इतनी सुंदर भाग्य रेखा आपके हाथ पर है। मैं इससे ज़्यादा क्या ही बोल सकता हूँ, मतलब जातक की ज़िंदगी बदलने वाली भाग्य रेखा है। महज 25 वर्ष की आयु में आप सीए बन गई और आप आगे आगे देखो क्या क्या होता है। क्योंकि भाग्य रेखा नॉर्मल नहीं थी, उस बात का ध्यान ध्यान में रखना।
और अगर आपके किसी के हाथ पर ऐसी भाग्य रेखा है तो ज़िंदगी पर सफलता पाने से तो आपको कोई भी नहीं रोक सकता। सफलता तो आप लिखवा के लाए हो तो खुश हो जाइए, मस्त हो जाइए। फ़र्क नहीं पड़ता कौन क्या कह रहा है, फ़र्क नहीं पड़ता कितनी नाकामयाबी हाथ लग रही है। बस इतना फ़र्क पड़ना चाहिए आपको कि आपके हाथ पर अच्छी भाग्य रेखा अगर आप मेहनत करते रहोगे, परस्पर प्रयास करते रहोगे तो एक ना एक दिन तरक्की आपको ज़रूर मिलेगी। पहली पॉजिटिविटी ये थी। दूसरी थी आपकी बुद्ध रेखा बन रही है अभी फ़िलहाल, थोड़ी सी भी टूटी है, लेकिन ये बन ज़रूर रही है, ये आपको बेनिफिट ज़रूर कराएगी, डेफिनेटली कराएगी। उसके बाद देखो तो कुछ आपके जीवन रेखा पर प्रगति का योग तो है, समय समय पर प्रगति का योग है जो ज़िंदगी पर तरक्कियों को दर्शाती है। तो एक एक करके एजेस तो मैं बताने ही वाला हूँ, थोड़ा पेशेंस रखो। और एक बहुत सुंदर मंगल रेखा एक है, ये देखो ये वाली बहुत सुंदर मंगल रेखा, और यहाँ से भी देखो मंगल रेखा है, और आगे भी कुछ मंगल रेखा बन रही है, लेकिन टूटी फूटी सी है, लेकिन बन ज़रूर रही है। उसके बाद का पॉजिटिविटी मैं आपको अगर दिखाऊं तो सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है आपके हाथ पर, एकदम खतरनाक। और इस सूर्य रेखा के साथ कुछ स्क्वायर्स बने हुए हैं जो कि सूर्य रेखा के बल को इंक्रीज तो कर ही रहे हैं, डेफिनेटली कर रहे हैं, इसमें नो डाउट है, इसमें कोई डाउट नहीं। ये बल को इंक्रीज करती है, सूर्य रेखा के पावर को बढ़ाती है। एक से ज़्यादा सूर्य रेखा है मज़ेदार। मल्टीपल प्रॉपर्टी के सुख के लाइंस भी आपके छत्तीसवें वर्ष के बाद डेवलप कर गई है। तो पैसा कमाना तो आप लिखवा के लाई हैं ईश्वर से, तो पैसा ज़िंदगी पर कमाना ही है, पैसे कमाने में ज़्यादा मगजमारी ज़िंदगी पर है भी नहीं। उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं, एक बहुत सुंदर आपकी भाग्य रेखा है जो कि बड़ी अद्भुत सी है, बड़ी कमाल सी है, और बहुत सुंदर आपकी हृदय रेखा, लेकिन हृदय रेखा पर कुछ समस्या है वो मैं दिखाऊंगा, लेकिन आगे की हृदय रेखा ठीक है, थोड़ी भावुक है लेकिन फिर भी हृदय रेखा ठीक है। अब उसके बाद दिखाओ, यहाँ से भी एक प्रॉपर सा स्क्वायर साइन मुझे दिख रहा है जो कि बहुत उम्दा है। बृहस्पति पर भी कुछ स्क्वायर साइन बन रहा है जो कि ये खतरनाक है। यहाँ से भी कुछ लाइन्स है जो परोपकारी नेचर का परिचय करा तो रही है। उसके ये देखो, ये इतनी पॉजिटिविटी थी इनके हाथ पर। अब बताओ ये पैसा नहीं देगा? ये भी एक पॉजिटिव लाइन है, इसको भी मैं जब समझाऊंगा इनके प्रश्नों पर तो समझा ही दूंगा पूरी तरह से। यहाँ से भी एक पॉजिटिव लाइन है, तो ये क्या पैसा नहीं देगा? लिख के ले लो, बहुत पैसा देगा। और ये लाइन्स कुछ और भी काम के होते हैं, उसको भी हम बताने का प्रयास करेंगे। और जीवन रेखा भी आपकी समान नहीं है, जीवन रेखा भी आपकी अद्भुत है, बड़ी है। तो ये लाइफ लाइन, ऐसे लाइफ लाइन वाले व्यक्ति भी जिंदगी पर तरक्की अवश्य ही करते हैं, ना करने की तो बात ही नहीं है। तो इसके उपरांत भी इनकी पॉजिटिविटी थी। देखो लाइंस के बाद आपके प्लैनेट्स को देखना निहायती ज़रूरी होता है, तो अपने ग्रहों को ज़रूर देखें, उसकी स्टेबिलिटी को ज़रूर आप देखें। तो प्लैनेट्स को अगर मैं देख रहा हूँ तो बृहस्पति आपका शुक्र बहुत प्रबल है, आपका मंगल प्रबल है, बृहस्पति भी ठीक है, सैटर्न और सूर्य, सैटर्न भी ठीक है, सेप्ट किया हुआ है, सूर्य मरकरी अच्छी है, मंगल, मतलब सारे प्लैनेट्स लगभग लगभग अच्छे कंडीशंस में है। तो प्लैनेट्स अगर अच्छे होते हैं तो एक पॉजिटिव वाइब्स आता है। कहते हैं ना कि हमारा बेस बहुत अच्छा है, मकान कितना भी बड़ा बनाएंगे कोई दिक्कत नहीं है। मकान बनाने के लिए पैसा ज़रूर है, लेकिन कुछ लोग बेस नहीं बना पाते या कुछ लोग बेस चाह के भी बना नहीं सकते। तो बात सीधी सी है कि ये सब तो ईश्वर की कृपा है। अगर आपके प्लैनेट्स अच्छे होते और आपके लाइन्स अच्छे होते तो आप ज़िंदगी पर पैसा जरूर कमाते हो। और क्या ही होता है ज़िंदगी पर ही बताओ।
आपके हाथ पर और क्या ही होता है, बहुत लोगों के हाथ पर देखा गया है, बड़े बड़े लोगों के हाथ पर देखा गया, तो कैसे कमाया उन्होंने पैसा? उन्होंने पैसा कमाया अपने हाथ के दम पर। उनके हाथ पर वो अवस्थाएं होती हैं, उनके प्लैनेट्स में वो चमक होता है, उनके लाइंस में वो बात होती है, तभी वो ज़िंदगी पर पैसा कमाते हैं। तो पैसे कमाने वाली बात तो है, और डेफिनेटली आप ज़िंदगी पर पैसे कमाने वाली भी हो, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। इस बात को भी मन में लेके चलो आप, ये शत प्रतिशत सही है। तो ये तो इनकी पॉजिटिविटी थी जिसको जानना, समझना, देखना ज़रूरी था। अभी कुछ नेगेटिव चीज़ पर हम विचार करते हैं। देखो, सबके हाथ पर पॉजिटिविटी रहती तो नेगेटिविटी रहती है। अब अभी जो मैं नेगेटिविटी बताऊंगा, हो सकता है वर्तमान समय के लिए हो, कुछ समय के बाद ये खत्म हो जाए, या फिर कुछ उपाय दो तो ये खत्म हो जाए, ये भी दिमाग में लेके चलना। तो पहले नेगेटिविटी है, बुध फिंगर थोड़ी छोटी है, तो थोड़ी डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स होती है। तो शादी का निर्णय हो, करियर का निर्णय हो, अपने हितैषी से पूछ के, समझ के, डायग्नोसिस करके ही लेना, नहीं तो देखो मौका इस लाइफ में बार बार नहीं मिलता, एक ही बार मिलता है। समझना मेरी बात। आज कम से कम कोई व्यक्ति आपको समझाने वाला तो है कि हाँ देखो एक गुरुजी हैं, वो आप आपको समझा रहे हैं, बताने का प्रयास कर रहे हैं कि शादी करने से पहले, चूंकि अभी आपका पहला प्राथमिकता वही है, तो शादी करने से पहले पूरा पूरा एकदम गहनता के साथ डायग्नोसिस करा लेना। चूंकि इस बात को मैं इतना फोर्सफुली क्यों आपसे कह रहा हूँ, उसका रीज़न भी वो भी दिखाऊंगा। तो पहले नेगेटिविटी, डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स है। दूसरे बृहस्पति का यहाँ से तनाव है, तो थोड़ा स्ट्रगल्स और शादी के ज़िंदगी में थोड़ी अनबन या थोड़ी तनाव को इंडिकेट करती है। हालांकि अगर आप देख सुन के करेंगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप समझदारी पूर्वक करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉपर कुंडली मिला के प्रक्रिया के साथ करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं मिलाएंगे तो एक समस्या के योग बनते हैं। तो वो काम ही क्यों करना, ईश्वर की कृपा से पैसे की क्या ही दिक्कत है आपको, और पैसे की बात ही नहीं है यहाँ पर, बात तो यहाँ सीधी सी है, अपनी ज़िंदगी को ठीक करो। तो बढ़िया से कुंडली मिला के शादी करना, ज़िंदगी अच्छा करना चाहती हो तो आप। थोड़ी अनबन की स्थितियाँ बन रही, थोड़ी एक नेगेटिविटी है वैवाहिक जीवन को लेके। उसके क्यों है इसका रीज़न भी मैं आपको बता देता हूँ। शुरुआती दौर से काफ़ी भावुक रही हैं, कुछ मानसिक तनाव या फिर कह लो कुछ प्रेशर आपने लिया अपने ज़िंदगी पर, वो आपकी हार्ट लाइन इंडिकेट कर रही है। तो ये तकरीबन आपके 28 वर्ष तक तो सक्रिय है, तो डेफिनेटली आपको सोच समझ के करने की आवश्यकता है। 26 वर्ष की आपकी आयु हो ही गई है। और एक समस्या और भी मुझे दिख रही है, अगर मैं दिखाऊं तो थोड़ा सा मस्तिष्क रेखा पर भी 28वें साल तक एक यव है, तो कुछ मानसिक तनाव को लेकर परेशानियां बन सकती है, जो कि नॉर्मल है, जो कि नॉर्मल है। तो इसको ज़रूरी है कि आप इसका पूरा अध्ययन कराएं, क्योंकि कुछ जो योग है ना जो 28वें साल तक सक्रिय अवस्था में दिख रहे हैं, तो कुछ भी हो सकता है ना कि मान लिया जाए कि आपका अभी तो आपकी पहले प्राथमिकता वैवाहिक ज़िंदगी है, विवाह होना है आपका, तो हो सकता है कि आपको आपके मन लायक ना मिले, जल्दीबाजी में कोई निर्णय हो जाए, उसको लेकर आप चिंतित रहें। फिर एडजस्ट तो सभी को करना होता है ना, तो इस बात को लेकर थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, तो इस बात को लेकर समझना। तो ये चीज़ समझ लिया आपने। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आपके हाथ पर क्या है।
उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं आपके हाथ पर और क्या नेगेटिविटी है, तो देखो बुध रेखा अभी थोड़ी टूटी हुई है आपकी, ये टूटी हुई बुध रेखा अभी थोड़े से डाइजेशन संबंधी मामले में प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है। हालांकि ये बन जाएगी, ये नॉर्मल नेगेटिविटी है, ये बहुत बड़ी नेगेटिविटी है भी नहीं, ये बहुत बड़ी नेगेटिविटी है भी नहीं, तो इसको लेके चिंता ना करो आप, इसको लेके इवन बिल्कुल भी चिंता ना करो आप, ये बहुत बड़ी नेगेटिविटी नहीं है। उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं कि और क्या चीज़ें मुझे आपके हथेली बता रही है, समझा रही है, वो भी हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं, समझाने का प्रयास करते हैं। इस बात को लेकर बिल्कुल भी चिंता आप ना करें। तो चलिए अब दिखाते हैं आपको और क्या चीज़ें मुझे दिख रही है आपके हथेली पर, और बताने का समझाने का हम प्रयास करते हैं। तो ये नेगेटिविटी थी, अभी कुछ प्रश्न को हम सुनते हैं। तो इनके क्वेश्चंस थे इनके ज़िंदगी पर कि देखो अभी जैसे ये चार्टर अकाउंटेंट है, तो अपना बिजनेस ये कब से शुरू कर सकती हैं, अपना प्रैक्टिस ये कब से शुरू कर सकती हैं, वो इनको बेसिकली जानना था, क्योंकि अभी ये चार्टर अकाउंटेंट है। तो देखो आप अभी जॉब तो कर ही रही हैं और चार्टर अकाउंटेंट हैं आप अभी वर्तमान समय में, तो आप कभी भी कर सकते हो, क्योंकि बिजनेस के योग आपके हाथ पर बड़े अच्छे थे, तो आप कभी अपना बिजनेस एकदम से आप शुरू कर सकते हो, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। बिजनेस क्या घर पर प्रैक्टिस करना चाह रही हैं ये, और प्रैक्टिस तो ऐसे लोग कर ही लेते हैं। महज 25 वर्ष की इनकी आयु है, बड़ी अच्छी पदवी पर हैं आप, तो कर लो, बिजनेस शुरू कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं अभी आपको उस चीज़ को भी दिखा देता हूँ कि कैसे इसमें ज़्यादा सुटेबल रहेगा, हालांकि कर आप वर्तमान समय से भी सकती है। दूसरा, वैवाहिक जीवन को लेकर जो आपके क्वेश्चंस थे वो तो मैंने एक स्पष्टता के साथ क्लियर किया। इसमें थोड़ा होरोस्कोप को जरूर आप दिखवा ले, बनवा ले, ये आपके लिए काफ़ी उचित रहेगा, काफ़ी बढ़िया रहेगा। अगर वो आपने नहीं किया तो ये एक समस्या वाली बात तो है, तो उसको तो आप ज़रूर से करें, नहीं तो फिर एक टेंशन वाली बात तो होती है। चूँकि विवाह एक ही बार होती है ज़िंदगी पर, तो उसे हमें बड़े बारीकी के साथ और बड़ी गहनता के साथ करना चाहिए, नहीं तो क्या होता है ना, समस्याएं ज़िंदगी पर आती हैं। तो चूंकि मुझे कुछ समस्याएं आंशिक रूप से दिख रही थी, इसी वजह से मैंने इस बात का चर्चा किया आपसे, और कहीं ना कहीं मेरा ध्येय यही है इस चीज़ को लेकर कि आपकी ज़िंदगी सफल हो, आप बहुत अच्छी रहें। तीसरा क्वेश्चन था विदेशी धरती से, से धनलाभ को लेकर क्या अवस्थाएं आपके हथेली पर अवस्थित हैं, उस विषय पर आपको जानना है। तो इस चीज़ को भी हम दिखाने का, समझाने का प्रयास करते हैं। एक तो आपकी भाग्य रेखा ज़िंदगी के लास्ट तक गई हुई है, जो कि आपके सूर्य क्षेत्र के तरफ शिफ्ट कर रही है। ये दर्शाती है कि ऐसे, ऐसी महिलाएं का विदेशी धरती से कुछ ताल्लुकात होता है, विदेशी धरती से धन लाभ होता है। दूसरी आपकी एक रेखा जो है, जो कि आपके चंद्रमा के तरफ जा रही है, ये भी दर्शाती है कि ये डेफिनेटली विदेशी सेटलमेंट के योग को दर्शाती है। तो इस केस में विदेशी धरती से धन लाभ और सेटलमेंट तो हो ही सकता है। और एक रेखा भाग्य रेखा से आके मिल रही है, ये भी विदेशी सेटलमेंट को इंडिकेट तो करती ही करती है, नो डाउट। तो इस तीनों ही अवस्था में आपके विदेशी धरती से धन लाभ के योग बन रहे हैं, जो आपकी इच्छा तमन्ना है विदेशी धरती से धन लाभ करने की, वो, वो संभावनाएं आपके हथेली पर पूर्णता है। और आप बहुत बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं विदेश जाने के संदर्भ में। आपने मुझे फ़ोन पे बताया था कि आपको बहुत इच्छा है कि आप विदेश जाओ, विदेश में रह के कार्य करो, तो वो चीज़ें आप कर सकती हो और सेटलमेंट के योग भी प्रॉपर आपके हथेली पर है, प्रॉपर है, नो डाउट। तो ये इनके महज कुछ क्वेश्चंस थे, बाकी अभी इनके हथेली का हम और भी चीज़ों को देखेंगे, जीवन रेखा की चीज़ों को कवर करेंगे।
अभी चलिए हम जीवन रेखा से चीज़ों को दिखाते हैं। तो देखो, बचपन में थोड़े से मानसिक तनाव रहे तो हो सकता है पढ़ाई का प्रेशर आपने लिया हो, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ से भी आपके लाइंस बने थे तो ये थोड़े प्रगति को इंडिकेट तो कर ही दे, ज़िंदगी पर ये तरक्की प्रगति को दर्शाती है ही, इस केस में प्रगति होती ही है। इंडिपेंडेंट बहुत जल्दी हो गए, महज सत्रह वर्ष की आयु से। अठारह वर्ष में एक दिक्कत था, एक आपके बीसवें वर्ष में नॉर्मल प्रॉब्लम थी, बीस वर्ष के बाद तरक्की ज़िंदगी पर हुई है। एक तरक्की तेईसवें साल के आसपास हुई है, तेईसवें चौबीसवें में कुछ नौकरी प्राप्ति के योग थे। पच्चीसवें में नॉर्मल दिक्कत थी, फिर एक आपके सत्ताईसवें में तरक्की, फिर एक अट्ठाईसवें उनतीस में दिक्कत है। यवाकृति आपकी मस्तिष्क रेखा और आपकी हृदय रेखा तो यही बता रही है कि अट्ठाईसवें साल तक दिक्कत है तो आने वाला समय तो शादी ही है, थोड़ा केयर जरूर कर लेना, यह आपके लिए उचित रहेगा, ये आपका आपके लिए उचित जरूर रहेगा। अट्ठाईसवें साल के बाद एक प्रगति आपके ज़िंदगी पर, एक उनतीसवें में, फिर एक बत्तीसवें में, फिर एक आपके तैंतीसवें में, पैंतीसवें में, सैंतीसवें में आगे भी जीवन रेखा बहुत अच्छी, एक चालीसवें में है, फिर एक तकरीबन छियालीस में है, फिर एक आपके तकरीबन पचास में, पचास के बाद आपके तकरीबन चौवन वर्ष तक एक ट्रायंगल है, चौवन वर्ष से फिर एक आपके साठ वर्ष तक ट्रायंगल है, साठ वर्ष के बाद भी कुछ यात्रा के योग है, पैंसठ तक, उसके बाद भी लाइफ लाइन बड़ी अच्छी है। तो लाइफ लाइन तो बड़ी ज़बरदस्त है आपकी, समय समय पर प्रगति है। अब देखो, प्रगति का अर्थ ये भी होता है कि जातक कुछ ना कुछ तरक्की अपने ज़िंदगी पर करते रहते हैं, नो डाउट करते रहते हैं। मतलब मान लिया कुछ खरीद लिया, वो भी एक तरक्की है, कुछ परचेज कर लिया, जरूरी नहीं है कि आप वही कार्य करो, कुछ भी कर सकते हो, नो डाउट, तो वो तरक्की को इंडिकेट तो करती ही है। तो इस केस में जातक की तरक्की होती है। अब ऐसा एक थोड़ी है कि आप तरक्की करती है कि आप हमेशा ही आगे ही बढ़ते रहोगे, ऐसा नहीं है। कुछ भी कर लिया, कोई सामान खरीद लिया, कुछ भी खरीद लिया, तो वो भी एक तरक्की है। मतलब आपने कुछ चेंज हुआ पॉजिटिव वे में तो उसको हम तरक्की के रूप से देखते हैं, समझते हैं, तो उसको हम तरक्की कह सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो तरक्की का अर्थ ये मत समझना कि आप, मैंने कह दिया तो हर साल हर, हर दूसरे दिन आपको प्रमोशन होगा। हाँ, एडवेंचरस लाइफ रहेगी, आपने कुछ कमाई का एक्सपेक्टेशंस रखा वो हो जाएगा, उसको भी तरक्की कहते हैं। कुछ आपके काम फंसे हुए वो हो जाएंगे, उसको भी तरक्की कहते हैं। मंगल रेखा भी आपकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो ये मार्स लाइन भी इंडिकेट करती है कि ऐसे जातक बहुत प्रबल होते हैं, बहुत अच्छी आयु होती है इनकी, नो डाउट, नो डाउट। तो ये इनके जीवन रेखा का विश्लेषण था। अभी इनके पॉजिटिव, नेगेटिव और इनके लाइफ लाइन का विश्लेषण तो कर दिया गया है। अभी इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायर स्पा में मध्य मैच के बाद सफलता को पाते हैं, प्लैनेट्स अच्छे कंडीशन में हैं, पचहत्तर परसेंट राज्यों का फल है, जिंदगी अच्छी बीतती है, सारे प्लैनेट्स में लगभग लगभग स्ट्रेंथ राज्यों कारक अधिकृत तो है, मतलब जिंदगी कंफर्टेबल रहती है, महालक्ष्मी की कृपा रहती है। अगर आपने कुछ भी कार्य शुरू किया तो महालक्ष्मी की असीम कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी और आप जिंदगी पर आगे बढ़ते रहोगी, नो डाउट। तो कार्य लेकिन कुछ आगे कुछ करने के लिए कुछ शुरू तो करना पड़ता है ना, तो शुरू जरूर करो, शुरुआत होना चाहिए जिंदगी पर।
शुरुआत होना चाहिए ज़िंदगी पर, इस बात को दिमाग में लेके चलो आप। बाकी ज़बरदस्त आपका पाम है, बहुत स्ट्रांग पाम है, ज़्यादातर ज़िंदगी पर अच्छा तो कर ही लेते हैं। अब एक पिक से मैं क्लियर कर देता हूँ, गुलाबी भी अतली है इनकी, देखो बहुत ज़बरदस्त गुलाबी अतली है, मतलब महालक्ष्मी की असीम कृपा बनी रहती है, गद्देदार भी है, एकदम स्मूथ है। इसका अर्थ ये होता है कि ऐसे लोग कंफर्टेबल लाइफ बिताते हैं, एकदम राजाओं के समान कंफर्टेबल कंफर्ट के साथ ज़िंदगी को बिताते हैं। इसमें भी कोई डाउट वाली बात तो है नहीं। तो एक ज़बरदस्त थंब है, वो भी मैं दिखाऊंगा अभी आपको। एकदम ज़बरदस्त थंब, लंबे कद काठी के व्यक्ति और इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है, स्ट्रांग। यहाँ पर से लाइंस है, थोड़ी सी कभी कभार कमजोरी या डर की अवस्था को दर्शाती है, बाकी ये भी थोड़ी डर की अवस्था को दर्शाती है। बाकी यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगा। डिजायर्स बड़े अच्छे हैं, महात्मा का अच्छी नेचर है, बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना है। Second French condition, second second French का कंडीशन सुपर्ब है, तो ये दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति सम्मान की रक्षा कर पाएंगे और ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। इसमें भी कोई संदेह वाली बात नहीं, एक शानदार जानदार व्यक्तित्व जरूर होता है आपका। फिर देखिए समझदारी का लुक काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार, स्ट्रांग लाइन्स है, ये दर्शाते हैं कि ऐसे लोग दिल के बड़े अच्छे होते हैं, एकदम पानी के समान साफ होता है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। ज़िंदगी पर आगे बढ़ना है ये तो कंफर्म है। बाकी कुछ लाइंस आपके हाथ में थोड़े इंट्रोवर्ट नेचर को इंडिकेट करती है, वो नॉर्मल है। बाकी विशेष दिक्कत वाली बात नहीं, ये छोटी है बड़ी इंसान बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हिम्मती होते हैं। सैटर्न फिंगर लंबी है, बहुत ज़्यादा मेहनती है। सूट फिंगर लंबी है, हिम्मती तो कमाल की है। ये थोड़ी छोटी रह रही है तो डिसीजन मेकिंग में थोड़ी प्रॉब्लम्स, तो ये मैंने बताया एक नेगेटिव है, इस पर खासा ध्यान देने की आवश्यकता है, खासा संभल के चलने की आवश्यकता है। बाकी फिंगर लंबे कर अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी का परिचय तो ये करा ही रही है। जातक बहुत समझदार मानसिकता के हैं, समझदारी से ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं और समझदारी से आगे बढ़ना चाहते हैं। फिर देखिए यहाँ से दबाव है तो ये थोड़े से स्ट्रगल्स वैवाहिक जीवन में थोड़ी प्रॉब्लम्स को इंडिकेट तो जरूर करती है। बाद बाकी आपके ये देखो बहुत ही अच्छे लाइन्स है जो परोपकारी, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा परोपकारी होते हैं। कुछ लाइन्स यहाँ पर बने, कुछ स्क्वायर्स भी है जो बत्तीस वर्ष के बाद अच्छी ज़िंदगी का परिचय करा रही थी। बाकी यहाँ से उभार है तो ये तकरीबन अट्ठाईस वर्ष के बाद की अच्छी ज़िंदगी का परिचय कराती है। मस्तिष्क रेखा अच्छी है, ओवर कॉन्फिडेंस में निर्णय मत लेना, थोड़ी थोड़ी तनाव है अट्ठाईसवें वर्ष तक थोड़ी मुझे दिखी थी, वो बड़ी सामान्य है। उसके बाद तो मस्तिष्क रेखा ठीक है, कुछ ट्रायंगल्स के साथ है, नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हाँ, जल्दीबाजी में है और ओवर कॉन्फिडेंस में निर्णय नहीं लेना है। हृदय रेखा पर थोड़ी अट्ठाईसवें साल तक थोड़ी इमोशनल दबाव के प्रॉब्लम्स तो थे। बाकी हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है और इमोशनल तो है, इस बात को थोड़ा ध्यान रखिएगा। बाकी ट्रायंगल्स है, नेगेटिविटी को दूर कर रही है, विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाली। जल्दी गुस्सा हो जाती है, इरिटेट हो जाती है। बाकी स्क्वायर जो प्रॉपर्टी के योग को तो बता ही रहा है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। फिर यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती तो होते हैं और ज़बरदस्त भाग्य रेखा, विदेशी धरती से धन लाभ भी है, सेटलमेंट के योग भी है और आगे भी भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है। दो तीन क्षेत्र से आने वाले समय में पैसा और पैसा खूब कमाते हैं ऐसे लोग, पैसा बहुत आता है इनकी ज़िंदगी पर। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया है, इंसान अच्छे मानसिकता के हैं, अच्छा लाइन ऑफ एजुकेशन आपकी अच्छी समझदारी का परिचय कराता है। जातक बहुत समझदार हैं और ज़बरदस्त सूर्य रेखा आपके हाथ पर है। ये सूर्य रेखा दर्शाती है कि ऐसे जातक बहुत ज़्यादा स्ट्रांग मानसिकता के होते हैं और यश की प्राप्ति करते हैं, चूंकि ये बहुत सम्मानजनक पद पर आसीन होते हैं, बहुत एक्यूरेसी के साथ किसी भी कार्य को करते हैं। कुछ आपके स्क्वायर्स हैं जो आपके सूर्य रेखा के पॉजिटिविटी को इंक्रीज कर रही हैं। यहाँ से लाइन से ये दर्शाते हैं कि ऐसे व्यक्ति बहुत तेज तर्राक, सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले और हमेशा जिंदगी पर आगे बढ़ने की इच्छा रखने वाले। दोनों मंगल बहुत जबरदस्त इंसान, काफ़ी एनर्जेटिक एनर्जी से आगे बढ़ते हैं। थोड़े धोखे के योग है तो थोड़ा संभल के रहना। तीस वर्ष तक थोड़े धोखे मिलने के योग को बताती है। बाकी चंद्रमा भी बहुत ज़बरदस्त है, ये लाइंस भी आपके हाथ पर अवस्थित है। ये विशेषकर विदेशी दर से सेटलमेंट को दर्शाती है और यहाँ से भी एक विदेशी दर से धन लाभ के योग को ये बता तो रही है, बहुत ज़बरदस्त। बाकी चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो जिंदगी पर बनी रहती है। एक ज़बरदस्त आपके हाथ पर भाग्य रेखा, ये भाग्य रेखा जिंदगी का लास्ट तक जा रही है जो कि कमाल है। कुछ ट्रायंगल्स है जो आपके नेगेटिविटी को दूर भी कर रही है। भाग्य रेखा ये भी बुद्ध रेखा बन रही है, थोड़ी टूटी है लेकिन आगे चल के इसका बेनिफिट आएगा। बेनिफिट आएगा तो एक बढ़िया मनी ट्रायंगल ये बनाएगा, बढ़िया। उसके बाद देखो तो भाग्य रेखा तो आपके जिंदगी के लास्ट तक है, मजा आ गया, इसमें तो कोई संदेह नहीं है, कोई संदेह नहीं है। जबरदस्त भाग्य रेखा, जबरदस्त। तो ये चीज आपने समझ लिया। बाकी अभी देखो जीवन रेखा को, जीवन रेखा तो स्ट्रांग है एकदम, समझाया ही मैंने। कुछ जिंदगी पे यात्राएं भी हैं, मंगल रेखा भी बड़ी स्पष्ट है, यहाँ से भी मंगल रेखा के ब्रांचेस चल रहे, बहुत कमाल के, जबरदस्त आपका शुक्र है। कुछ आपके लग्जरी के प्रॉपर सुख के लाइन से थोड़े स्ट्रेस तो जिंदगी पर बने थे। बाकी स्ट्रांग लाइन से आपके हाथ पर ये लाइंस दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति मनी मैनेजमेंट में प्रबल, लेकिन शादी के समय थोड़ा परहेज करना। जबरदस्त आपकी मंगल है, पराक्रमी तो, लेकिन थोड़ा टेंशन भी लेती हैं आप, तो पराक्रम तो है लेकिन थोड़ा चिंता स्वभाव भी होता है। बाकी मंगल बहुत अच्छा इंसान, एनर्जेटिक है, बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। तो शुक्र मंगल बहुत अच्छा, जिंदगी मस्त बीतती है। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।